नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan, मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। चलिए शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। ओपन AI के CEO सैम ऑल्टमैन का कहना है कि नया एआई मॉडल मौजूदा मॉडलों की तुलना में ज्यादा सक्षम होगा।
गुरुवार को ऑल्टमैन ने दावोस में चल रहे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर बात करते हुए कहा कि भविष्य के एआई मॉडल अनकंफर्टेबल हो सकते हैं। उन्होंने आगे कहा कि लोग अब समझ चुके हैं कि उन्हें chatgpt का इस्तेमाल किस तरह करना है। ऑल्टमैन ने कहा कि लोगों ने chatgpt को अपने लिए उपयोगी बनाने के तरीके ढूंढ लिए हैं और वो समझ गए हैं कि क्या उपयोग नहीं करना है। AI का रहस्य कुछ हद तक खत्म हो गया है क्योंकि लोग अब वास्तव में इसका उपयोग करते हैं। कि हमेशा नई तकनीक के साथ दुनिया को आगे बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका है। AI पिछली टेक्नोलॉजी की तुलना में बहुत तेज़ी से विकसित हो रहा है और टेक्नोलॉजी के विस्तार के लिए असुविधाजनक निर्णयों की ज़रूरत होगी। भविष्य के एआई मॉडल को बहुत सारे इंडिविजुअल कस्टमाइजेशन के लिए परमिशन देने की ज़रूरत पड़ेगी और ये बहुत से लोगों को असहज करने वाला है।
पिछले कुछ घंटों से अयोध्या में श्री राम मंदिर की मूर्ति की तस्वीरें काफी वायरल हो रही हैं। रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को होगी। इस मूर्ति को अभी तक खोला नहीं गया है।
लेकिन एक तस्वीर बार बार सामने आ रही है कि उनके नेत्र खुले हैं। इस पर श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने अपनी टिप्पणी दी है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा कि मूर्ति स्थापित हो गई है और उसे अभी तक खोला नहीं गया है। उन्होंने कहा कि रामलला की मूर्ति को कपड़े से ढक दिया गया है। रामलला की आंख से पट्टी हटने और खुली आंखों वाली तस्वीर के सवाल पर सत्येंद्र दास ने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा से पहले आंखों को खोला नहीं जा सकता है। जिस मूर्ति का चयन हो जाता है उस मूर्ति की आंखें बंद कर दी जाती है, उनकी आंखों को ढक दिया जाता है। जो तस्वीर दिखाई दे रही है वो मूर्ति है ही नहीं। सत्येंद्र दास ने कहा कि ऐसी तस्वीर मिल नहीं सकती और अगर ऐसी तस्वीर है तो उसकी जांच होगी। ये जांच होगी कि मूर्ति की आंखें किसने खोली और ये तस्वीर कैसे वायरल हो गई।
राजस्थान में सर्दी अपने पूरे शबाब पर है। शुक्रवार को प्रदेश के विभिन्न जिलों में कोहरे छाए रहने से सर्दी और ज्यादा बढ़ गई।
अब मौसम विभाग ने एक नया अलर्ट जारी करते हुए बताया कि आगामी दो दिन प्रदेश में शीतलहर का प्रकोप बढ़ेगा, जिससे शहरों को न्यूनतम पारे में गिरावट देखी जा सकती है। इधर शुक्रवार को भी जयपुर, बीकानेर और भरतपुर संभाग के अधिकांश जिले शीतलहर से प्रभावित रहे। बीकानेर में सीजन में शहर का सबसे कम तापमान रहा। कोहरे का सबसे ज्यादा असर बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, झुंझुनू और चूरू के कुछ हिस्सों के अलावा भरतपुर, अलवर, दौसा, करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर और जयपुर और टोंक में भी रहा। जयपुर में सुबह नौ बजे तक कोहरा छाया रहा, उसके बाद आसमान धीरे धीरे साफ होने लगा। हालांकि शाम होते ही सर्दी ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए।
राम मंदिर में भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कई मंदिरों की यात्रा कर रहे हैं।
इस कड़ी में pm modi शनिवार यानी 20 जनवरी को सुबह 11 बजे तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर में एक कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे।
इसके बाद दोपहर करीब दो बजे रामेश्वरम पहुंचेंगे और श्री अरुलमिगु रामनाथ स्वामी मंदिर के दर्शन और पूजा अर्चना करेंगे। pm modi की विजिट से जुड़ी ये जानकारी पीएमओ ने शेयर की है। श्री रंगनाथ स्वामी और रामेश्वरम मंदिर भगवान राम के जीवन से जुड़े हैं। 22 जनवरी के प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले प्रधानमंत्री उन मंदिरों में दर्शन कर रहे हैं जिनका जिक्र रामायण में है। श्री रंगम की रंगनाथ स्वामी मंदिर में दर्शन के बाद pm modi श्री रामायण परायण कार्यक्रम में भाग लेंगे। इस आयोजन में आठ अलग अलग पारंपरिक मंडलियां भगवान राम के अयोध्या वापसी के प्रसंग का वर्णन करेंगी। ये मंडलियां संस्कृत, अवधी, कश्मीरी, गुरुमुखी, असमिया, बंगाली, मैथिली और गुजराती राम कथाओं का पाठ करेंगी।
लोकसभा चुनाव 2024 के लिए आईएनडीआई में सीट शेयरिंग बड़ा मुद्दा बनता नजर आ रहा है। शुक्रवार यानी 19 जनवरी को टीएमसी सुप्रीमो और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने मुर्शिदाबाद जिले के पार्टी नेताओं के साथ मुलाकात की।
ममता ने स्पष्ट कहा कि टीएमसी को प्राथमिकता नहीं दी गई तो प्रदेश की सभी बयालीस लोकसभा सीटों पर टीएमसी स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ने के लिए तैयार है। नाम नहीं छापने की शर्त पर टीएमसी नेता ने कहा कि ममता ने दो टूक कहा है कि आईएनडीआईए के सबसे महत्वपूर्ण भागीदारों में टीएमसी भी है। पश्चिम बंगाल में आरएसपी, सीपीआई, सीपीआईएम को हमने टीएमसी से ज्यादा तवज्जो दी है, तो हम अपना रास्ता खुद बनाएंगे और प्रदेश की सभी बयालीस सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। पश्चिम बंगाल का मुर्शिदाबाद जिला अल्पसंख्यक आबादी वाला क्षेत्र है। इसे कांग्रेस के गढ़ के रूप में देखा जाता है। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में पश्चिम बंगाल कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने बहरामपुर सीट से जीत दर्ज की थी। वो पांच बार के सांसद हैं। कांग्रेस और टीएमसी के बीच सीट शेयरिंग को लेकर के विवाद है। टीएमसी ने कांग्रेस को दो सीट देने की बात कही है, जिन पर पिछले लोकसभा चुनाव में कांग्रेस ने जीत हासिल की थी।
तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।